नमस्कार दोस्तों, मैं Nagina Sharma बोकारो से BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। ढेर सारी सब्जियाँ और फ्रूट्स या फिर फ्लावर लेने हो तो मैं किस चीज़ का उपयोग करती हूँ, किस फर्टिलाइज़र का, उसी का मैं आज आपसे चर्चा करने जा रही हूँ, आपको share करने जा रही हूँ। दोस्तों, आज जो मैं फर्टिलाइज़र आपके सामने ला रही हूँ उसमें आप देखोगे मैं जो आपसे चर्चा कर रही हूँ इसकी जानकारी लोगों को बहुत कम है। दोस्तों, आज जिस फर्टिलाइज़र की मैं आपसे चर्चा करने वाली हूँ वह दाने के रूप में भी मिलती है, इसके बाद पाउडर और लिक्विड फॉर्म में भी मिलती है। यह प्लांट का ओवरऑल ग्रोथ बूस्टर है। उसके रूट से लेकर फल, फूल, सब्जियां जो भी हो सब में काफ़ी फ़ायदेमंद है और मैं इसका अक्सर उपयोग करते रहती हूँ। तो लेकर चलती हूँ और वहाँ चलकर आपको share करती हूँ। दोस्तों, इससे आपके फ्रूट या सब्जी की क्वालिटी भी बहुत बेहतर बनती है। दोस्तों, इस फर्टिलाइज़र में आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, इसके अलावे ढेर सारे न्यूट्रिएंट्स, मैग्नीशियम, ये सारे के सारे आपको मिलते हैं। लेकिन दुर्भाग्यवश इसकी लोगों को जानकारी बहुत कम है, बहुत कम लोग ही इसका उपयोग कर पाते हैं। तो मैंने सोचा चलो आज मैं आपको इसको share करती हूँ। आप देख रहे होंगे एक छोटा सा जैस्मिन का यहाँ पौधा है, नन्हे से पॉट में लगा हुआ है। इसमें फ्लावरिंग किस कदर हो रही है ये आपको नज़र आ रही है और ये कमाल है इसी के फर्टिलाइज़र का। और आपको भी ये अक्सर होता होगा कि आप जब जाते होंगे नर्सरी तो खिले हुए फूल, उसमें पेड़ में लगे हुए फ्रूट्स मिलते हैं, लेकिन जब घर में लेकर आप आते हो तो वो ऐसा नहीं होता। आपके फ्रूट नहीं खिलते, तुरंत का तुरंत नहीं खिलते। साथ ही जो फ्लावर उसमें लगे हुए हैं वो झड़ गए तो उसके बाद फिर नए फ्लावर नहीं आते। तो दरअसल होता क्या है, नर्सरी में वो लोग क्या करते हैं कि कुछ enzymes वगैरह दे करके इसको, इसके ग्रोथ को रोक करके, यानी उसमें ब्रांच ज़्यादा आप देखोगे नर्सरी वाले पौधे में नहीं रहते हैं। यहाँ घर में कटिंग से लगाई गई है तो आप देख रहे हो कि इसमें कई ब्रांचेज, फिर भी तीन चार ब्रांचेज है, लेकिन उनके ब्रांचेज कम होंगे और उसमें फ्लावर्स खिले होंगे जो आपको काफ़ी आकर्षित कर लेते हैं अपनी तरफ। तो क्या करते हैं वो, तो इसमें बहुत तरह के फर्टिलाइज़र डालते हैं। कुछ मैं, मैं उसमें से आपसे शुरू की हूँ, एक दो करके मैं वीडियो में, एक में संभव नहीं है सारा, तो मैं एक दो वीडियो में आपसे उसको share करूँगी।
एक जो आप यहाँ देख रहे हो, इसमें मैं आज जो फर्टिलाइज़र share करने जा रही हूँ। दोस्तों, यह है समुद्री घास, सी बीड के नाम से जाना जाता है। इसके लिक्विड फॉर्म में भी आते हैं, जो आप बोतल देख रहे हो, और इसके दानेदार भी आते हैं, साथ ही पाउडर रूप में भी आते हैं। और इसका हर एक रूप में आप उपयोग कर सकते हो। यूज कैसे करनी है इस बात की भी मैं चर्चा करने वाली हूँ, तो प्लीज़ आप जाओगे नहीं, पूरी वीडियो को अच्छी तरह से देख लोगे तभी आप इसको समझ पाओगे कि ये कितना फ़ायदेमंद है। बेचारा नेग्लेक्टेड है अभी। तो इसमें मैं आपको जो बात करने जा रही हूँ कि कैसे इसका उपयोग करना है, तो इसको कई तरह से आप उपयोग कर सकते हो। एक तो आप देख रहे हो यहाँ मैंने सीवीड रखी है, ये 10 से 15 ग्राम सीवीड ले लो, उसको एक लीटर पानी में रख के दो दिन के लिए रख दो और इसके बाद उस पानी का आप टी के रूप में जैसे पौधे में उपयोग करते हो उपयोग कर सकते हो। पहली विधि में आप इस तरह से सीवीड का उपयोग कर सकते हैं। दूसरी विधि में दोस्तों आप अपने पॉट की मिट्टी को गुराई कर लो। गुराई करके आप पॉट की साइज देखो, ये कितने नन्हे सा पॉट है, तो इसमें अगर बहुत ज़्यादा नहीं देनी है। और पौधा भी अभी मुश्किल से छः महीने पहले मैंने कटिंग लगाई थी, तो पौधे की उम्र और गमले की साइज देखते हुए इसमें मैक्सिमम 10 ग्राम सीवीड काफ़ी होगा। 10 ग्राम यानी इतनी सी गुराई करके आपको इसमें डाल देनी है, रूट के चारों तरफ हटाते हुए। एक पौधे मेरे इसमें और भी लगे हुए हैं, मैं उसको हटाती नहीं हूँ, इसी में रहने देती हूँ। और अब इसमें अच्छी तरह से पानी दे देनी है, इसको मिला देने हैं फर्टिलाइज़र को और इसमें पानी डाल देनी है। दोस्तों जब भी फर्टिलाइज़र डाले तो पौधे में पानी ज़रूर डाल देनी है, इस बात का आप ख्याल रखें कि पानी ज़रूर डालना है, चाहे वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही क्यों ना हो। तीसरी मेथड में आप देख रहे होंगे यहाँ पंद्रह ग्राम के करीब सीवीड यहाँ है और यहाँ बर्मी कंपोस्ट वो करीब करीब बीस पच्चीस ग्राम है। दोनों को आपस में मिला देनी है, अच्छी तरह से इसको आपस में मिला दो। दोस्तों ये मेरा पीस लिली का पौधा है, फ्लावरिंग ये किस तरह से कर रहा है आप देख ही रहे हो। एक तरफ नए फ्लावर निकल रहे हैं तो दूसरी तरफ पुराने होकर के अब गिरने की कगार पर हैं। तो इसी में मैं आपको इसको डालकर दिखला रही हूँ। मैंने जो बनाई है उसमें मैंने बर्मी कंपोस्ट डाले थे। आप इसमें बर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट कुछ भी डाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि बर्मी कंपोस्ट ही डालना है। बस आपको सीवीड का 10 ग्राम 15 ग्राम लेना है और जो वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट आप लेते हो उसको आपको 25 से 30 ग्राम लेनी है और दोनों को मिलाकर इसमें डाल देने हैं और साथ में आपको पानी डाल देनी है। इसको अच्छी तरह से मिलाकर पानी आप डाल दीजिए। दोस्तों, अब अगर लिक्विड वाली आपको व्यवहार करनी है तो आप एक लीटर वाले पानी, एक बोतल में पानी मैंने भर लिया है, इसमें मुश्किल से आप दो से तीन बूंद आपको इसमें डालनी है और मिला करके उसको स्प्रे कर देना है। दोस्तों, इसकी सबसे इफ़ेक्टिव जो होती है, ये लिक्विड वाली जो आप देख रहे हो, ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। दोस्तों, चौथे तरीके में आप एक लीटर पानी यहाँ देख रहे हो, जिसको टी भी बोलते हैं, इसमें आपको इतना दस ग्राम जो है इसमें आपको डाल देना है, लेकिन इसको तुरंत उपयोग नहीं करना है। इसको उपयोग करने में आपको दो दिन तक इसको रहने देना है इसमें और इसके बाद इसका यूज़ करना है। दोस्तों, ये आप हर एक सब्जी, फूल वाले पौधे या फ्रूट वाले में इसका उपयोग कर सकते हो। अब पांचवी मेथड जो है उसको मैं आपसे शेयर कर दूं, तो इसके लिए आप इसमें से जो सीवीड है, सीवीड आप 20-25 ग्राम लोगे और यहाँ जो बर्मी है ये 200-250 ग्राम लोगे। दोनों को आपस में मिलाकर जो पौधे को हम लोग बात करते रहते हैं आपसे कि मल्चिंग कर दीजिए, मल्चिंग कर दीजिए, तो आप इसे मल्चिंग करके रख सकते हो अपने पौधे को, जो उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे। दोस्तों, छः नंबर पर आप सीवीड फर्टिलाइज़र का उपयोग अपना जो कंपोस्टिंग करते हो, जो खाद बनाते हो, किचन वेस्ट से जो फर्टिलाइज़र हम लोग बनाते हैं, उसमें अगर करते हो तो आपके जो खाद बनेंगे, फर्टिलाइज़र बनेंगे, वो बहुत ही उम्दा किस्म के बनेंगे। इसलिए उसमें भी आप इसका उपयोग कर सकते हो। जितने फर्टिलाइज़र आपके हों उसी के अनुपात में आप इस इसका उपयोग कर सकते हो। थोड़ी बहुत ज़्यादा कम पड़ जाए तो कोई ख़ास बात नहीं है। कंपोस्टिंग करते समय आप 20 से 25 ग्राम आप अपने कंपोस्ट में मिला दे सकते हो। दोस्तों, कंपोस्ट टी ये तो अभी मैंने डाली है, इसलिए मैं इसको नहीं अभी दिखलाऊंगी आपको। दो दिन के बाद इसको आप क्या करोगे कि एक लीटर है तो इसको दस लीटर पानी में मिला लेना है और इसके बाद छान करके आप स्प्रे बोतल में भर के सारे पत्ते, फूल पत्ते जो सब्जियां हों उस पर आप इसको स्प्रे करके डाल सकते हो और इस तरह से सीवीड का आप उपयोग कर सकते हो। मैंने कोशिश की है कि जहाँ तक मुझे जानकारी थी आपसे शेयर करूँ।
और मैं इसी तरह से इसका उपयोग करती भी रहती हूँ। मेरा जो लिक्विड वाला है वो तो समाप्त हो गया है, अभी इसमें है भी नहीं, इसलिए मैं इसको डालकर भी आपको नहीं दिखा पाई थी। तो इस तरह से आप भी इसका उपयोग करें। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप like कर दें और चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लें, मुझे खुशी होगी। मैं इसी के साथ चलती हूँ। आप सबों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत प्यार।